Hello friends, data structure सीखने की सीरीज में आज हम देख रहे हैं हमारा chapter 43 जिसमें हम सीखेंगे insertion sort की algorithm and program इसे पिछले वीडियो में हमने sorting क्या है इसके बारे में समझा था sorting का मतलब है data को arrange करना तो list of values अगर हमारे पास है तो उसको sending या descending order में arrange करने को हम sorting कहते हैं खास तोर पर जब numbers की बात हो रही है sorting दो प्रकार की होती है internal sorting and external sorting इससे पिछले की वीडियो में जिसमें मैंने bubble sort पढ़ाया हुआ है आप उस वीडियो को देखिए उसमें मैंने internal sorting और external sorting में फर्क समझा है फिलाल जो हम पढ़ रहे हैं वो internal sorting क्यालाती है आज हमें देखना है insertion sort तो हम इसका working logic समझते हैं इसके लिए हमने एक array लिया हुआ है और इसमें देखने हैं कि working logic क्या है ये array में values random order में दी हुई है आपको logic कुछ इस तरीके से start करना है कि सबसे पहले एक variable हमको बनाना होता है temp नाम का तो let's say हमारे पास एक variable है जिसका नाम हमने रखा है temp ये variable में हम value एक एक करके pick करेंगे हम एक index के लिए i variable ले ले लेते हैं जिसकी value 1 से start करते हैं और 8 तक चलाते हैं हमारे इस example में 8 आखरी index है इसलिए 8 तक द्याद रखी मनें i के value 0 से start नहीं करी है तो initially i के value 1 है और हमें हर बार करना क्या होगा हमें temp के अंदर assign करना होगा a of i okay now what is a of i i के value अगर 1 है तो a 1 कितना हो जाएगा 45 तो temp के अंदर क्या गया temp के अंदर गया 45 यह पहली step अब हम एक और variable ले रहे हैं जिसका नाम लेते हैं j j की value हम start करते हैं i minus 1 से और कहां तक ले जाते हैं 0 तक मतलब j की value decrease करते जाएंगे अब i अगर 1 है तो j की value 0 है मतलब a की बार तो हम एक loop चला रहे हैं basically यह loop है ठीक है इस loop में यह loop कितनी बार चलेगा j की value i minus 1 से लेकर 0 तक and एक और condition आपको चेक करनी है जब तक temp छोटा है a of j से a of j मतलब a of j मतलब temp के left वाली value जो भी आपने value temp में रखिये 45 रखिये 45 की left वाली value से जब तक temp छोटा होगा तब तक यह loop चलेगा तो loop कब रुख सकता है यह loop रुख सकता है यदि j की value 0 हो चुकी है और उससे भी कम हो जाता है वैसी हमारा यह loop रुख जाएगा तो देखे इसमें हमें करना क्या होगा इसमें basically हम यह कर रहे हैं कि जो भी value a of j में रखी है उसको आगे shift करना है मतलब a of j प्लस 1 में रखना है इसमें assign कर दिया a of j तो simply हमें करना यह है कि हमें एक एक value shift करनी है तो जैसे शुरुवात में 45 हमने उठाया अब 45 का comparison 31 के साथ है यह temp का comparison a j से है j की value कितनी है? 0 i से 1 कब i अगर 1 है तो j कितना है? 0 तो a 0 temp से बढ़ा है क्या? नहीं है तो यह loop एक भी बार नहीं चला और यह as it is रहा अब यहाँ पर 31 क्योंकि 45 से छोटा है अगर बड़ा होता तो मुझे इस number को आगे shift करना होता और 45 को पीछे लाना होता और अभी फिलाल ऐसा नहीं है तो i की value 1 के लिए काम हो चुका है अब इसका मतलब यह है कि i की value बढ़कर हो जाएगी 2 और temp में value अब 45 नहीं रहेगी बलकि value जाएगी 11 चीक है आप देख सकते हैं कि 11 मैंने temp में रखा है और 11 के पहले जो array है वो already sorted है तो अब लूप चलेगा j की value i-1 से start होते बढ़े यानि basically दो बार j की value 1 के लिए और j की value 0 के लिए लेकिन साथ ही साथ हम यह भी चेक कर रहे है कि temp छोटा होना चाहिए आप देखिए temp 11 है aj 45 तो temp छोटा है इसलिए loop चल रहा है तो मैं 45 को कहां पहुचा दूँगा 45 को पहुचा दूँगा a2 में aj plus 1 में क्या sign कर दिया aj अब aj का मतलब कितना था 45 किसमें चला गया a2 में फिर मैं temp का comparison aj से करूँगा j देखिए decrement होता जा रहा है तो j की value अब 0 हो चुकी होगी तो temp यानि 11 का comparison a0 से हो रहा है यानि 31 से हो रहा है तो क्या होगा 31 और 11 में 31 बढ़ा है तो yes यह condition true है true है तो फिर अंदर आएंगे और aj प्लस 1 में aj assign करेंगे मतलब 31 को भी एक आगे shift कर देंगे अब क्योंकि j की value क्या हो चुकी है j की value हो चुकी है 0 तो होई चुकी थी अब minus 1 और decrement होगा तो minus 1 तो यह loop रुख जाएगा loop खत्म हो जाने के बाद हमें सिर्फ यह करना है कि a of j plus 1 में देखे j minus 1 हो चुका था तभी तो loop end हुआ था तो aj plus 1 में assign कर दें temp ठीक है तो क्या होगा temp यह नहीं 11 store हो जाएगा इस 31 की जाएगा तो 31 में अब 31 नहीं रहेगा यहाँ 11 हो चुका होगा और यहाँ 45 की जगे पर हो चुका होगा 31 और 11 की जगे पर हो चुका है 45 यह changes हो चुके है फिर i की value बढ़ेगी i की value बढ़ेगी तो 3 हो जाएगी तो temp में जाएगा 89 यह हो गया temp अब temp के left में आप देखिए जितनी भी values हैं 11, 31 45 यह तीनो की तीनो values आपस में sorted अभी यह समझ में नहीं आ रहा तो यहाँ पर लिख देता हूँ 11 है 31 है और 45 है तो यह सभी values तीनो values आपस में तो sorted हैं अब मैं देखता हूँ कि यह जो value है temp की 89 यह चोटी है क्या नहीं चोटी नहीं है left वाली value से अब देखिए ने 89 के left में जो value that is 45 यह इस array की इन तीनों में सबसे बड़ी value होगी ना क्योंकि यह आप आपने आप में sorted है 11, 31, 45 यह जिस value का आपने pick किया है temp में रखा है उसके left में जितनी values हैं वो already sorted है sorted है तो जो सबसे बड़ी value होगी वो just उसके बगल में होगी मतलब 45 तो 89 के left में तीन values हैं जो की sorted हैं तो यह जो तीसरी value है यही तो सबसे बड़ी value होगी तो 89 अगर इस 45 से बड़ा है तो बागी सबसे तो बड़ा हो गई तो बागी सबसे comparison करने की जरूरत ही नहीं यही loop end हो जाएगा यही loop end हो गए IQ value फिर बढ़ती, IQ value हो जाती 44 तो अब temp में assign हो जाता है 55 temp में क्या चला लगिया 55 अब temp इसकी बात कर रहा है और temp के left में देखो तो temp के left में चार values है और यह चारों अपस में sorted है अब क्योंकि temp छोटा है A3 से तो अब 89 को आगे shift करेंगे 89 कहा हो जाएगा इस 55 की जगे आजाएगा 89 फिर देखेंगे क्या 45 से छोटा है temp नहीं जाएगा और a j plus 1 यानि a 2 plus 1 a 3 a 3 में temp की value assign कर दो यहाँ पर क्या जाएगा 55 इस तरीके से हम आगे बढ़ते जाते हैं और जिस value का अपने temp में रखा है उसके left वाला portion already sorted है sorted होते हुए ही आगे बढ़ता जाता है अच्छा आप इसका एक best case imagine करिए अगर यह पूरा का पूरा array पहली बार में sorted होता तो क्या होता तो होता यह कि किसी भी left की सारी values already sorted होती अगर मैं कहा रहा हूँ कि सारी values sorted है already sorted है best case दिया हुआ है तो किसी भी value को जब आप pick करते temp में रखने के लिए तो उसके left का array तो पूरा sorted होता और यह भी confirm होता क्योंकि यह पूरा array पहले से sorted है तो जो आपने pick किया है वो उसके left की सभी values से तो बढ़ा ही है तो आपको यह j वाला जो loop है ना यह चलाना ही नहीं पड़ता यह पहली बार में यह false हो जाता तो यह loop कभी चलता ही नहीं तो loop A की चलता कौन सा I वाला तो time complexity best case में अगर आपन बात करें न तो इसकी हो जाती O of N तो insertion sort के साथ फायदा ही है वैसे तो loop की nesting हो रही है लेकिन best case में इसकी time complexity O N हो जाती है जबकि average case में O N square ही है क्योंकि loop के अंदर loop है तो कोई पूझे है कि insertion sort selection sort और bubble sort से better क्यों है क्योंकि इसमें best case में time complexity O N अब आईए इसकी algorithm देखते हैं जो कुछ हमने समझा वही इस algorithm में लिखा हुआ है सबसे पहले हमारे पास array है और size है माल लीजे N elements से उसके अंदर हमें एक i variable लेते हैं जैसे कि हमने लिया था उसकी value 1 से initialize करते हैं loop लगाते हैं जब तक i की value N से छोटी है यानि जितने भी values array के अंदर हैं वहाँ तक जाएंगे और temp के अंदर क्या रखते हैं AI जो अभी हमने समझा ली था temp के अंदर हमें AI रखते जा रहा है और j की value हम i-1 से initialize कर देते हैं और एक एक करके decrease करते जाएंगे तो हम repeat करेंगे यह inner loop है j की value जब तक 0 या उससे बड़ी है और temp की value जब तक AJ से छोटी है तो AJ plus 1 में AJ assign करते जाओ और जे की value को decrement करते जाओ जब यह loop end हो जाएगा तब हम AJ plus 1 में temp की value assign कर देंगे और temp को उसकी सही जगे पर बठा देंगे और फिर I को increment करेंगे और बाहर वाला loop continue होगा तो अब हमें देखना है इसका program तो यह program बनाते हैं इसका यह मैं code blocks पर coding कर रहा हूँ नई file empty file लेता हूँ और इसको पहले मैं save करता हूँ जब मैं save करूँगा तो वो मेरे से option पूछेगा मैं यहाँ पर लिख देता हूँ insertion.c insertion.c नाम से मैंने इस file को save कर लिया देखिए अब मैं इसके अंदर coding करने जा रहा हूँ तो coding किस तरीके से होगी avoid insertion sort यह function का नाम हो गया और इसके अंदर मुझे एक तो चाहिए होगा array और दूसरा चाहिए होगा इसका size that is i algorithm के साब से दो चीज़े इसके अंदर मैं एक i नाम का variable बनाऊँगा एक j नाम का variable बनाऊँगा एक temp नाम का variable बनाऊँगा i की value शुरुवात में initialize करता हूँ 1 से अब एक loop चलाता हूँ चाहूं तो यह i की value इस loop के अंदर ही initialize कर लेता हूँ i की value 1 से start करता हूँ i को मैं एक एक करके बढ़ाता जाओंगा और कब तक चलाओंगा i जब तक छोटा है n से यह लास्ट index होगा n-1 इसके अंदर curl क्या रहा हूँ यह मैंने curly bracket लगा है for loop की body अब मैं temp के अंदर assign कर रहा हूँ a of i चीक है आचा temp के अंदर value आ चुकी अब मुझे उसकी left value से compare करना है तो मैं एक और loop लगाता हूँ जिसमें j की value initialize करता हूँ i-1 से और loop कब तक चलाता हूँ जब तक j greater than equal to 0 है and temp छोटा है a of j से चीक है और साथी साथ मुझे j को हर बाइड decrement भी करते चलना है और इस loop में मुझे सिर्फ एक काम करना है a j plus 1 में assign करना है a of j जब यह loop end होगा तब last में a j plus 1 की जगे पर हमें रख देना होगा temp की value that's it हमारा काम complete होगे अब हमें सर्फ इतना करना है कि इसकी testing करना है testing करना है के लिए हम program की completeness के लिए main function भी बना लेते हैं तो देखिए मैंने पहले इस function का declaration करा void insertion sort int int अब लिखा int main और कोई भी एक area हम बना लेते हैं for example मैं कुछ values इसमें रख लेता हूँ जैसे मैंने value रखी 34 फिर मैंने दूसरी value रखी दूसरी value रखी 45 दूसरी value रखता हूँ 11 चौती value रखता हूँ 89 फिर value रख देता हूँ 55 फिर value रख लेता हूँ 19 22 ठीक है 8 40 इस तरीके से कितनी values हो गए है यह values हो गए है 8 9 यस 9 values है और अब मैं insertion sort call करता हूँ insertion sort और इसमें pass करता हूँ array और total number of values elements अब इसको यह insertion sort से जाएगी तो मेरा result आ चुका होगा यानी sorting complete हो चुकी होगी तो मैं एक variable और बना लेता हूँ i i की value 0 से start करता हूँ sorting complete हो चुकी तो मैं array को print कराके देखूँगा total 9 values है तो last index 8 है और इसमें printf अब print कर देता हूँ percent d लगाता हूँ space लगाया फिर percent d और a of i की value print कराता हूँ ताकि पूरा का पूरा array print हो जाए लास्ट में get ch programming 8 11 19 22 34 40 45 55 very good यह पूरा का पूरा sort हो चुका है तो हम कितनी भी values हैं यह हमारे algorithm तयार अब इस program को अच्छे से देख लीजे note कर लीजे तो इतना छोटा सा code है अब अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो आप इसे like करिए अगर आपको लगता है कि यह बहुत ही useful है कई लोगों को समझ में आ जाएगा इससे तो आप इसको अपने facebook wall पे जरूर शेयर करिए एक तो यह वीडियो जाएगा तो आपको लगता है कि यह आपको बहुत पसंद आया है और आपको बहुत समझ में आया इससे तो बहुत लोगों को इससे समझ में आएगा तो आप इसको facebook wall पे जरूर शेयर करिए यह उनलों के लिए बहुत अच्छा होगा इसके लावा यदि आपको लगता है कि इस तरह के और वीडियो देखने में आप इंटरस्टेड है तो आप इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए और उनके वीडियो के लिंक भी मिलेंगे जब भी मैं कोई वीडियो अपलोड करता हूँ तो उसकी जनकरी इस साइट पे भी अपलोड कर देता हूँ ताकि आपको आसानी से वो वीडियो मिल सके कि अभी latest वीडियो मैंने कौन सा अपलोड किया हुआ है कौन से वीडियो मैं upload करने वाला हूँ, इसकी जंकरी भी आपको इस पर मिल जाएगी, आप इस site पर exercise भी देख सकते हैं, जिसे कि आप programming practice कर सकते हैं, आप इस site पर दूसरे कई सारे subjects भी cover कर सकते हैं, जैसे C, C++ DBMS, Java PHP, वगेरा, Thank you